हेलो दोस्तों, आज हम ASUS ROG series की सर्विस करेंगे। सबसे पहले लैपटॉप को प्रॉपरली स्विच ऑफ कर लेना है। फिर इसके बेस पे 14 स्क्रूज दिए हुए हैं, इनको हम खोल लेंगे। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रूड्राइवर ले लीजिए। इनके जो आगे के 4 स्क्रूज हैं इनकी साइज़ थोड़ी छोटी है और जो बाकी के स्क्रूज है उनकी साइज़ थोड़ी सी बड़ी है। जो ये लेफ़्ट साइड का स्क्रू है ये लॉक होता है, ये बस खुलता है पर अंदर ही लॉक रहता है। आप चाहे स्क्रूज को अलग अलग भी रख सकते हैं। इस मॉडल में जो मदरबोर्ड है वो टच पैड पे अटैच है, सो जो बेस है हमारा ये बाहर की तरफ निकलेगा। अभी आपने OPENER को बेस और टच पैड के बीच में जो गैप होता है उसमें डालेंगे बैक साइड से और इसको अनलॉक कर लेंगे इसके प्लास्टिक के लॉक्स। धीरे से बेस को हमने ऊपर उठा लेना है। सबसे पहले हमने जो बैटरी की केबल है इसको डिस्कनेक्ट करना है। जो आगे पत्ती वाली लॉक होती है उसे फॉरवर्ड करके और बैटरी की केबल को ऊपर उठा लेना है। अभी हमने हीट सिंक के और फ़ैन के दो दो स्क्रूज़ को खोलना है। हीट सिंक और फ़ैन के स्क्रूज़ की साइज़ सेम है।
दोनों हीट सिंक के साइड में केबल्स होती है, ये आपने टेप को ऊपर उठाना है। इसके नीचे आपको वाईफाई एंटीने की केबल मिल जाएगी, इसको हमने निकाल लेना है। और लेफ़्ट साइड में टेप को ऊपर उठाएंगे तो वहाँ डिस्प्ले की केबल होती है, उसको हमने ऊपर की तरफ करके निकाल देना है। हमने डिस्कनेक्ट नहीं करना, सिर्फ केबल्स को अलग अलग कर देना है। अभी हमने धीरे से हीट सिंक और फ़ैन को दोनों को ऊपर खींचना है। एक कॉटन के कपड़े के साथ हम जो प्रोसेसर और ग्राफिक चिप के ऊपर जो पुरानी थर्मल पेस्ट है इसको हम साफ़ कर लेंगे। फिर ब्रश की मदद से हमने जो डस्ट पार्टिकल्स है उसको क्लीन कर लेंगे। जो छोटे मोटे रह जाते फ़ैन के नीचे होल्स होते हैं उनको भी आपने प्रॉपर ब्रश के साथ साफ़ करना है। जो फ़ैन के नीचे थोड़े बहुत होल्स होते हैं उसमें डस्ट फंसी हुई पड़ी हुई है, वो आपने प्रॉपरली साफ़ कर लेनी है। अभी हम आपको फ़ैन को क्लीन करके दिखाएंगे। सबसे पहले हमने बेस और लैपटॉप को उठा देना है। ये देखिए हीट सिंक और फ़ैन, इनकी हमने जो टेप है इसको निकाल देना है साइडों से। एकदम ध्यान से आपने निकालना है, दोनों साइड की टेप्स निकालना है। फिर जो हमारा फ़ैन है ये अलग हो जाएगा। ये देखिए।
आप देख सकते हैं कि फ़ैन में कैसे डस्ट है। जितनी भी डस्ट वगैरह है ये सब हमने प्रॉपरली साफ़ करनी है। ये कभी लैपटॉप खुला नहीं है, पहली बार इसकी सर्विस हो रही है। सबसे पहले दोनों फैंस को हमने क्लीन कर लेना है। जो फ़ैन के ऊपर स्टील का कवर दिया होता है इसको हमने खोल लेना है। इस पर प्लास्टिक के लॉक्स दिए हुए थे, इसको खोल के हम दोबारा प्लास्टिक के लॉक्स को आयरन की मदद से लगा सकते हैं, सोल्डरिंग आयरन की मदद से। ये जो फ़ैन है ये बाहर नहीं निकलता मोटर से, ये जस्ट हमने ऐसे ही इसको प्रॉपरली क्लीन कर लेना है ब्रश की मदद से। इस पर ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना, नहीं तो जो इस फ़ैन के विंग्स होते हैं वो टूट सकते हैं। अभी जो ये स्टील का कवर है इसको हम दोबारा ऊपर लगा लेंगे। ऊपर लगा के जस्ट ऐसे ही रखना है और बाद में हमने जो सोल्डरिंग आयरन है उससे इसके जो प्लास्टिक के लॉक है इसे हमने मेल्ट कर लेना है। इससे ये सील हो जाएगा। सेम ऐसे ही जो दूसरा फ़ैन है उसको भी सेम ऐसे ही करना है। पहले इसका कवर खोल लेना है, प्लास्टिक के लॉक्स होते वो अनलॉक हो जाएंगे। अभी ये फ़ैन को हम प्रॉपरली क्लीन कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं इसमें कितना डस्ट वगैरह है।
ठीक ऐसे ही जो इसका कवर है स्टील का, इसको ऊपर रख के हमने सोल्डरिंग आयरन की मदद से जो प्लास्टिक के लॉक्स है उसको हमने सील कर देना है। अभी जो हीट सिंक है इसको हमने प्रॉपरली क्लीन कर लेना है। इसकी जो वेंटिलेशन से इसको प्रॉपरली क्लीन करना है ताकि जो हवा प्रॉपर बाहर निकले। आप चाहे ब्लोअर की मदद से भी इसे साफ़ कर सकते हैं हीट सिंक को। हीट सिंक के ऊपर से भी जो पुरानी थर्मल पेस्ट है इसको भी हमने साफ़ कर देना है, ये पूरी तरह जम गई है। अभी हम फ़ैन को फिक्स कर देंगे। दोनों फैंस को जस्ट ऊपर रखना है, वो जो टेप है उसको हमने स्टिक कर लेना है।
अभी हम मदरबोर्ड को रखेंगे। इस पर हमने जो प्रोसेसर और ग्राफिक चिप है इसके ऊपर नई वाली थर्मल पेस्ट ऐड करेंगे। अभी हम इसके ऊपर हीट सिंक को रखेंगे। केबल्स का ध्यान रखना है, जो राइट और लेफ्ट में जो केबल्स थी जो हीट सिंक के ऊपर से आती है उस चीज़ का ध्यान रखना कि वो केबल नीचे ना रह जाए। अभी हीट सिंक और फ़ैन के स्क्रूज़ को टाइट कर लेंगे हम।
अब एंटीने की केबल को और जो डिस्प्ले केबल है इसको प्रॉपरली फिक्स कर देंगे हीट सिंक के साइड से, और ऊपर जो टेप है इसको लगा देंगे इसके ऊपर। एक साइड की टेप निकल चुकी है और जो फ़ैन की केबल से इसको हम स्लाइड करके कनेक्ट कर देंगे। अभी जो बैटरी की केबल है इसको हम ऊपर रख के प्रेस करके लॉक कर देंगे। ये आप देख सकते हैं इसमें M.2 की ऑप्शन है, ये रैम की सिंगल ऑप्शन है स्लॉट, ये प्रोसेसर ग्राफिक चिप, ये फ़ैन, ये दो स्पीकर्स और बैटरी। अभी हम बेस को फिक्स करेंगे। बेस को क्लीन कर लिया हुआ है हमने। इसको पीछे की साइड से रख के फिर ऊपर रख के प्रेस कर देना है सभी साइड से, ताकि जो प्लास्टिक के लॉक्स है वो प्रॉपरली लॉक हो जाएं एक दूसरे के साथ। अभी हम बेस के सबसे पहले आगे के स्क्रूज़ को टाइट करेंगे जो छोटे वाले हैं, फिर बाकी के सभी स्क्रूज़ को हम टाइट कर देंगे। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो। अभी हम लैपटॉप को स्विच ऑन करके एक बार चेक कर लेंगे। आपने घबराना नहीं है, जो ये लैपटॉप हमने बैटरी की केबल को डिस्कनेक्ट करके दोबारा लगाया है इसलिए ये थोड़ा डिस्प्ले लेट देगा।
ये आप देख सकते हैं इस पर डिस्प्ले आ गया है। शुक्रिया।